नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है ब्रिजस मेरा और आप देखरें ब्रिजल टिप्स तो हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि आपको इस आज का टॉपिक है कि गर्मी में क्या मौसा में तो आपको रोजाना एक कटोड़ी जरूर खाना चाहिए गर्मी आते ही हमारे सरी को ठंडी चीजे खाने की तलब लगने लगती जिसमें आता है कि लस्टी और धाई उ बहुत फायदी मेने हैं अपके स्वास्ते के लिए और उससे जरूर यूज कर ना चाहिए इसके बज़ाए लस्टी के बज़ा आप दही का इस्तिमाल करते हैं आपके स्वास्ते के बहुत फाइदे मन्द होते हैं तो आपको रोजाना इसका यूज करना चाहिए बलकि आपकी आपके सरे में जो गर्मी पैदा होती है उसको कम तो करता है मतलब आपके स्वास्ते के बहुत फाइदे भी उससे होते हैं तो आपको दही का सिवन करना चाहिए उसमें कैलसियम वि दही का सिवन जरूर कीजिए और आगे भी इसके फाइद है तो इस वीडियो को फुल वाज कीजिए पूरा देखे तब जाके आपको पता चल गया नवानों परसेंट लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है तो आज हम इसको बारे में पूरी डिटल में बताएंगे चल करते हो तो आपको एक कड़ोर दही का इस्तिमाल जरूर करना चाहिए दही आपकी पेट के तंदूरस्त करता है आपकी सहत को अच्छा ख्याल रगता है बहुत अच्छा वरकता है पेट से सारी समस्या उसे जो समस्या होती उसको तंदूरस्त बनाता है कोई भी समस्या होती मुझबूत बनाने का दाइ है दाहे में मॉझबूत अच्छे वैक्टर जो मतलब आपके इमनिंटी को मजबूत भुकरता है। तो आपको रोजाना आप केलसें हमारे नाटों कोमद करना चाहिए और आपको खाना ज़रूर करने में भाइदमन देख नी ही प्रोटीन से बर पूर होता है उसमें आवसे पुच्छक ततों के साथ उसमें healthy fat भी होता है निश्चीत रुपसे उसका सिवन अच्छे fat वाले हार के लिए किया जैसे दैने की विल आपको वजन बढ़ाने के लिए काम करता है मतलब बलकी वजन घटाने में भी काम करता है कम fat वाले हार कम fat वाले दै का seven उन लोगों के फा अगर आप लॉक्टोज इंटोर्लिट है तो आप सिवन वस्य कर सकते आगर धे काते उसमिन को तो आपको धुग खा ने चीदस्टे में यौकरि। दूसरा जिनको कॉप जो और पेट के कैंसर जैसी बीमारिया है उन लोगों को बहुत फाइदे में दहिकास सेवन करना तो इस वीडियो को बहुत बहुत अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो लाइक सेर कॉमेंट सब्सक्राइब करके जाईएगा अगर सब्सक्राइब कर सेर कीजिए ताकि जिनकों को पता नहीं उनकों पता जे मतलब आप लाइक सेर का बटन जमा आप देख रहे वीडियो उनके निचे जो घंटिक का नेशान है उस पर प्रेस कीजिए चाहे आप किसी भी तरह आपके अंगले से करे या दूसरी के अंगले से करे तो आप उसको प्रेस जरूर कीजिए ताकि हम जो नए टॉपिक पर वीडियो लेखे आए उस टॉपिक की वीडियो आप तक पहुंच पाए तो प्रीज इस वीडियो को जरूर सेर कीजिए और पूरा वाच कीजिए ताकि नहीं नहीं जान करे आपको मिलती रहे और आप हेल्थी रहे तंदुरस्रे स्वस्तरे जैन जय बरत